प्राब्लम्स को देखकर डरने से अच्छा है, प्राब्लम्स के कारण क्या है वो जानकर उनसे डरना चाहिए, अच्छा वासु मैं चलता हूँ ए क्रिश्ना, मेरी बात मानना, मैं भी तरह साथ चलूँगा नए नए वासु, मैं समाल लूँगा, तू निकल इस दुनिया में रहने वाले हर इंसान का, किसी ना किसी सिचुएशन में, किसी ना किसी इंसान को मारने का दिल जरूर करता है लेकिन हमारी मजबूरियां, फैमिली, सोसाइटी, इनकी वज़े से वो ऐसा नहीं कर पाता लेकिन मैं वैसा नहीं हूँ, मुझे जिसे मारने का दिल कर रहा है, वो मेरी आँखों के सामने है उसे मैं कब, कैसे और कहां मारूंगा ये नहीं जानता लेकिन मारूंगा जरूर लेकिन मारूंगा पहेसे जोड़ום से सामने हुआ कर लेकिन tiny mountain अब कर लेकिन मारूंगा, ंna इनकीन मारूंगा झाल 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 पिछली बार तो बच गए थे लेकिन इस बार नहीं बचोगे तुम लोग बच्षुट्वें कुल्च जुट्वें किसंद शुट्वें किसंद भंच्वें आधाया फिर लेकिन इस बाता अबिंद्र पिछुंआ कुछ ने ये निच जो कि चो कि चो कि चो कि चो को कुम को कि चलो बॉस, हमें यहने रुकना चाहिए, चलो ये लोग कौन है, इनके साथ मैं क्यों जा रहा हूं नहीं जानता, लेकिन फिलहाल मुझे ऐसे लोगों की जरुरत है क्यों दादी, आज भी चिला रही हो, मैंने सही से इंजेक्शन नहीं लगाया, क्या? आरे नहीं, ऐसी बात नहीं है दिव्या, तुम तो इंजेक्शन ठीक से लगाती हो, लेकिन मैं उसे देखते ही डर जाती हूं हाँ, रोज बाते करती हो, मुझे बहुत देर हो रही है, दादा जी, खाना खाने के बाद दवाई ले लेजिएगा ठीक है बेटा कांटिंग मशीन ही नहीं सर, पेपर सेटर मशीन, लेमेनेशन मशीन, बिलिंग मशीन, क्यों रे, मुझे तो लगता है दादी की सेवा करते करते ही तु डॉक्टर बन जाएगी कल से मैं वॉक पर नहीं जाऊंगा क्यों पापा क्या हुआ हमें गौव में 33 साल होगे सर्विस करते हुए बैंक से रिटायर होने तक मुझे से किसी ने गलत बात नहीं की लेकिन यहां चलते समय कोई भी इदर दर से धक्के मारता है, बेज़ेत ही करता है यह लीजिये, आपको तो रोज वॉकिंग में परेशानी होती है इसी लेकाता आराम से रहूँगा, लेकिन तुम नहीं माने पापा, इतनी सी भाद के लिए आप टेंशन क्यों ले रहे हैं सिंपल मैटर है, बस तीन सो रुपए में आपकी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी, रुखिये मैं आता हूँ यह लीजिये पापा यह क्या है बेटा? आप पहन के तो आईए इसे अगर मैं पहनूँगा तो तुमारी मा मुझ पर हसेगी पापा, जाएए न, पहले पहन के तो आईए, जाएए पापा ए तु अभी तक यहीं खड़ी है? अरे मा, पापा ड्रेस चेंज करनेगा है, उनका इंतजार करूँगी हाँ हाँ इंतजार करो, वो नया ड्रेस पहन के आ रहे हैं, तब हम लोग केक काटेंगे, चल जाती हूँ क्रिष्णा, ए क्रिष्णा, कल तेरी दादी ने घर पे एक प्रॉपर्टी डीलर को बुलाया था, उसने कहा विरार में 600 स्क्वार फीट का एक फ्लैट है, बोला कि 18 लाख में मिल जाएगा, अगर तू करो तो जब आपकी कोई भी बेजज़ती नहीं करेगा, हा बेटा, ये तो बहुत अच्छा है, क्यों बेटा, तुम्हाली मा के लिए भी कोई सीट्रेस है क्या, आप भी ना पापा, क्यासी बाते करते हैं बच्चों के सामने हां, मा, वासु आ गया, मैं चलता हूँ, बाई पापा ठेक है, बिटा ज़राना मुझे देख की यूटन क्या तुमारी हलमेट का है मेरा हेलमेट यह रहा मैडम क्यों पीछे वाला आपनी जिम्मेदारी निवह रहा है हलमेट पैन के तुम्हें ज्यादा चरबी हो गई है क्या इसको फ्रेंड्स समझकर बठाया और मेरा हलमेट पैन लिया तो मैं क करो क्या हुआ चुप क्यों हो तुम मैं क्या बोलू वाश्रू की शकल देखी ना मज़ा आ रहा था मुझे मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि आफिस जाते समय तंग मत किया करो तुम्हारे साथ बाइक पे जाता हो तो लोग मुझे मुझरिम समझते हैं बड़ी बेज़ती हो को रही है मैं तुम्हारे लिए ट्रांस्पर लेकर यहां पे काम कर रही हूं तुम्हें याद है कॉलेज की बात कुछ और थी लेकिन अब की बात कुछ और है तुम अब पुलिस वाली हो अब क्या करना है वो बताओ यहां से आटो में जाओ ओके सॉरी डालिंग मैने याओंगी तुम जाओ अखेले मैं तुम्हेश्य बोल रहा हूं अब तो चलो तुम क्यों नाराज होते हो मैंने तुम्हें क्या शहर घुमाने के लिए काह था बस बात करने को तो काहा था मैंने ठीक है चलो बात करते चलते हैं ग्लोबल तेक यह सब मशीन अवेलिबल हैं गुद मॉणिंग सब्सांट है जी सर फ्री डेमोः है आपके लिए कुछ बोला था किया है यह ज्यादा बोल मत मामा की लड़के लिए काम मांगा था हूँ वह बहार खड़ा है उसने सून लिया तो मैं तो गया ये राजा, आया भाई, मॉर्निंग सर, एजुकेशन क्या है, आई टी आई सर, लेकिन सब काम करता हूं सर, विजे कमपनी में दो साल काम किया हूं, उन लोगों ने मुझे नहीं छोड़ा, मैंने खुद ही छोड़ दिया, वहां डिसिप्लीन नाम की चीज ही नहीं थी, ठीक ह यहां के रोड अच्छे से जानते हो ना, यह देखो ना सर, इसमें पूरे मुंबही क मैप है, जी जी, हम कॉलेज में मशीन्स चाहिए और डेमो मांग रहे हैं, ठीक है, हम लोग आ जाएंगे कहिए, ओके सर, चलो वासू, सर, धूल सर, यह अलग ग्रूप है, इसमें और को फेक नोट डिटेक्शन मोड भी है, अब यहां देखिए, यह MGUV दिख रहा है न, इन बटन्स का यूज करके, आप फेक नोट डिटेक्ट कर सकते हैं, बंडल में एक नोट भी फेक होगी न, सर, तो फस जाएगी, हाँ, फस जाएगी, क्या फस जाएगी, जाली नोट की ब चलना चुप चाब, तुमारा नाम क्या है, जयांती, पती का नाम, नारायन, काम क्या करता है, रियल इस्टेट बिजनिस, तुमारा क्या नाम है, सुनील, कैसे दोस्ती हुई, इनके एरिया मेरी मोबाइल की दुकान है, कैसे मालूम पड़ा, मेरे पती हमेशा खाना खाने क के लिए फोन करके घर आते हैं उस दिन बेना फोन की यह आ गए कि फोन क्यों नहीं किया भाई इसको तो मैं अभी उपर भेशता हूं रोज रोज का जंजड़ी खत्म हो जाएगा दिमाग का दही कर दिया है एई बैठ जाओ कि फिर आगे क्या हुआ हाँ भाया उन्होंने धंकी दिया कि वो इसे जिन्दा नहीं छोड़ेंगे यह लीजिए पैसे कि ठीक कैसे भी सबूत मिल जाएगा लेकिन अगर मेरा नाम लीग किया तो अरे-अरे मैं किसी को नहीं बताऊंगी हम चीक जाओ यहां से हम यहां आइए अहां आइंदा किसी को भाया मत कहना कैसे हो क्रिश्णा हां मैं ठीक हूँ सॉरी आईए आज भी युनिपॉर्म में अंदर रूम में ड्रेस रखी है जल्दी से जाके बदल कराओ ठीक है मा दरवाजा क्यों बंद किया समझे नहीं लॉक अप निकलो यहां से यह क्या कर रहे हो छोड़ो मुझे अरिस्ट कर रहा हूं चाहो तो मुझे केस कर दो हमेशा तो चुप रहते हो आज क्या हो गया तुम्हें कुछ तो हुआ है मुझे कपड़े बदलने हैं तुम जाओ यहां से मैं को छिल्प करूँ क्या छोड़ो मुझे निकलो जाना पड़ेगा मुझे हाँ जाना पड़ेगा कि सच में जाओ जाओ ना ज्यादा भाव खा रही है कि माँ आटि के साथ अंकल करे में अकेले क्या कर रहा है क्यों बेटा सब के सामने तुमने च्श्य क्या कर दिया देखिए ना इस लड़के को, सबके सामने इसने हमारी नाक कटा के रख दिए क्या हूँ अमाजी, इसने ऐसा क्या कर दिया मॉका मिला नहीं कि मामा, आप तो डिसिप्लीन में रहो आप लोग बात का बतंगर क्यों बना रहे हैं आप जो सोच रहे हैं वैसा कुछ नहीं है जाके अपना अपना काम कीजिए योलो भाई यहाँ है बेटा हाँ पापा सर, राइट में जाईए यहाँ है, ओके सर, बॉर्णिंग सर, बॉर्णिंग सर, बॉर्णिंग बॉर्णिंग, बैठिये अपना यहीँ दिव्या तुम चिंता क्यों करती हो? सेकंड कांसलिंग में अप्लाई कर सकते हैं न? तुम चिंता मत करो सेकंड कांसलिंग वेटिंग लिस्ट की तरह है भहिया हमसे पहले बहुत लोगोंने अप्लाई किया होगा अब मिलना मुश्किल है तुम्हें जरूर मिलेगा, मेरी बात मानो, मैं कह रहा हूँ ना नहीं पिता जी, चार मार्क्स पाइलोजी में ज्यादा चाहिए था इस सार कॉलेज की सारी सीट्स फुल हो चुकी है, सॉरी सर, सीट सब फुल हो चुकी है, अगर कोई कैंसलेशन होती है, तो मैं आपको फोन करूँगी, सौरी सर, केंपस में सारी सीट फुल हो चुकी है सौरी सर, कोई चांस नहीं है सौरी सर, अब हमारे पास कोई भी सीट नहीं है सॉरी सर, सॉरी सर, कोई सीट अवेलेबल नहीं है सॉरी सर, सॉरी सर ये क्या कह रहे हैं सर, डोनेशन पैसट लाख रुपए है क्या बात कर रहे हो कृष्णा, अगर दूसरे कॉलेज में जाओगे तो नोहमबर डिसमबर में ही सारे सीट ब्लॉक करके एडमिशन के वक्त एक लाख की सीट देर लाख में बेचेंगे और जो कॉलेज की एक्ष्वल फीज है वो तुम्हें कभी नहीं बताएंगे क्रिश्णा, तुम दोस्त हो, इसलिए बता रहा हो और देखो क्रिश्णा मैं तुम्हें बताना चाहूँगा कि एसी साल डेम इणिवर्सिटी अप्रूव हो गई, सोच के बताना क्या हुआ, सब ठीक है ना नहीं भाहिसाब, तुम्हें कोई टेंशन है क्या यहां बहन का एडमिशन कराने आया था, नहीं हुआ क्या बताऊं, हर जगा एक ही बात सुनने को मिलती है एंटरंस एक्जाम खत्म हो गई है, एडमिशन क्लोज हो गए है, सीट्स फुल हो गई है यह डोनेशन दो बोलते हैं, बस बेवजा घुमा रहे हैं एक मिट मेरे साथ आओ, आओ ना देखो, सारे प्राइवेट कॉलेज में ऐसा ही होता है गवर्मेंट सीट को छोड़ कर, पची 30-40 सीट से यह कॉलेज चल रहा है दीम्ड यूनिवर्सिटी बन गई तो, इन लोगों से कोई सवाल भी नहीं कर पाएगा तो डाइरेट कहीं अडमिशन नहीं हो सकता? हो सकता है भाई, लेकिन कोई भी कॉलेज फ्री सीट के बारे में नहीं बताएगा आज कल सारे कॉलेज़ेस में एडमिशन एजेंट के जरीए ही हो रहे हैं ये लोग सीट खरीद लेते हैं और बाद मेने ब्लैक में बेचते हैं इनका यही गोरक धंदा है तो ये लोग ऐसा क्यों करते हैं? अरे ब्लैक में पैसा कमानी के लिए करते हैं जैसे थेटर में टिकट बिखती है ना वैसे ही ये लोग सीट ब्लैक कड़के बेचते हैं यही इनका धंदा है तो मुझे क्या क्या करना होगा? आप इन लोगों के चक्कर में पढ़कर इस बेहन का भविश्य मत खराब कीजिए मैं एक नमबर देता हूं आप नोट कीजिए दर असल ये सभी एजेंट्स को जानते हैं ये इनका अडमीशन पक्का करवा देंगे क्या नाम से उकरू मुरारी देखो बाई मैंने बात कर लिय कब सुबर नवरंग थेटर के पास आके कॉल करना वहां मैं भी रहूंगा टेंशन की कोई बात नहीं है ठीक है कौन से स्कूल में चाहिए भाई स्कूल की नहीं डॉक्टर की सीट चाहिए अरे क्या करें बाई ये मेडिकल की सीट असानी से मिल सकती है लेकिन आज कल तो स्क पैचानवाला की भाई को सॉरी मेडम भाई नहीं बहन को मेरिकल कॉलिज में सीट चाहिए आप करा देगी तो महरबान ही होगी मैडम अगर आप चाहेंगे तो हो जाएगा हमारे पैचानवाला है करा दीजिए प्लीज ठीक है मेडम उसे ओफिस में प्लीज दीजिए ओकी चंद्रशिकर आप यहां सुबह ग्यारा बजी आजाना राजामनी रहेंगे यहां पर वो तुम्हें ले जाएंगे ओके थैंक्स मेडम मार्क्स तो बहुत अच्छे हैं गवर्मेंट कोटा में नहीं मिला गवर्मेंट कोटा में मिलता तो आपके पास क्यों आते सर सबको मेरिट में सीट मिल जाएगी तो हमारा धंदा कैसे चलेगा आपके धंदे की वज़े से एलकेजी के लिए भी लाग से डेर लाग रुपए डोनेशन मांगते हैं सर यह बाई तुम्हें कैसी बात कर रहे हो राजमनी आप शांत रहिए यह लोग बिल्कुल सही कह रहे हैं जिस पे गुजरती है ना दर्द वही समझ सकता है एलकेजी से लेकर प्लस टू तक आप प्राइवेट डिस्कूल्स में फीस भर देते हैं पर बात में गवर्मेंट्स की फ्री सीट्स चाहिए है ना प्लस टू में टॉप करने के बाद डॉक्टर बनकर लोगों की सिवा करेंगे ऐसा सब कहते हैं पर करता कोई नहीं है आप लोग मानिये या फिर ना मानिये कीमत हर चीज की होती है खर वो सब छोड़ो किस कॉलेज में अडिवीशन चाहिए कोई भी कॉलेज चलेगा सर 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 उतना नहीं दे पाएंगे थोड़ा कम वाला देखिए न तब तो राम जी साट लाग चलेगा क्या बोलो तो बात करता हूं वहाँ पर भी बाकी का खर्चा मिला के 85 लाग जाएगा सर अरे ये क्या तुम लोग अलू टमाटर की तना मोल भाव कर रहे हो कितना पैसा दे सकते हो बोलो फाइनल बताओ मैं 35 या 40 लाग ट्राय कर सकता हूं सर ट्राय कर सकते हो क्या मतलब देखो साट आठ लोग पहले से रेडी हैं पचास लाग लगेंगे चीज ये मेडिकल कॉलेज में हो जाएगा इस साल ये डीम्ड यूनिवरसिटी भी बनने वाली है तभी तो ऐसा रेट है बोलो फाइनल क कम कीजिए ना सर इससे एक पैसा कम नहीं होने वाला है सोच कर बताना कि क्रिश्ण हम लोग पहले पैसा नहीं देंगे पैसे दे दिये और अड्मिशन नहीं मिला तो पहले सीट कर्फरम करते हैं उसके बाद पैसा देंगे यार 35 लाग कम होते हैं क्या हमारे पास इतना देने के लिए नहीं है इससे कहो कि कोई और कोर्स कर ले मा अगर हम ऐसा सोचेंगे तो यह डॉक्टर कैसे बनेगी ऐसा कुछ नहीं है अगर गवर्मेंट में मिलती तो जरूर पढ़ाई कराते अब वहां नहीं हुआ तो हम क्या कर स हजार और लाख रुपे देकर डॉक्टर बन रहा हैं तो अच्छे माक्स लेकर बच्पन से ही डॉक्टर बनने का सपना देखने वाली हमारी दिव्या को पढ़ाना गलत नहीं है बेटी दिव्या आईए आईए ना बैठिये आपे बैठिये कितना इंतिजार किया तुम्हा दिव्या आपके लिए जो भी हो लेकिन हमारे लिए तो डॉक्टर ही है एक लड़की जब डॉक्टर बनती है तो पूरे खांदान को गर्व होता है यह हमारी तरफ से तौफा है इसे डॉक्टर जरूर बनाना कि क्रिष्णा यह रख ले नहीं यार वासो मेरी बात मानना आरे रखना तू यह रख काम हो गया समझो कि यहां इतनी भीड क्यों है हटाव जल दिन सबको फॉरेंसिक रिपोट आ गई है क्या आगई सर अंदर हम एविडेंस कलेक्ट कर रहे हैं सब का उनकी वाइप से ले लिया सर दो दिन पहले वह अपने बच्चों के साथ मांके घर गई थी पडोसियों ने देखके पुलिस को इंफॉर्म किया है सर कुछ समझ भी नहीं आ रहा सर सस्पेक्ट के बारे में कुछ पता चला किया अभी कुछ नहीं कह सकते सर चार पांच लोगों ने मिलके काटा है अपने रेकॉर्ड से इन कातिलों को मैच करके देखो घर के अंदर घुसके मारे हैं तो पक्का प्लान करना पड़ेगा ओके सर मेरी बेटी डॉक्टर बन गई एक तुम कोर्स खतम करके जा रही है तुम लोग ऐसा सोच रहे हो जैसे पहली बार कॉलेज जा रही है इस उमर में ही वो कहती थी कि मैं बड़ी होकर डॉक्तर बनूंगी और वो सुनकर हम खुश हुए थे आज वो बहुत खुश है इतना बड़ा बैंक और एक ही मशीन ओडर किया यह तो मेरे समझ के बाहर है सर तुम चुप रहो हो यह हमारे रेग्यूलर कस्टमर है ओ गुड मॉनिंग मैडम गुड मॉनिंग कृष्णा हाओ बोलो कौन सी मशीन लाए हो हाँ मैडम यह नया है जरा वो बताता हूं क्या कह रहे हो डेमो सर मेडम एक बंडल दो पहले जितना रुपया गिनना है उसको ऊपर रखिये और फिर उसके बाद थोड़ा रुपया साइट में डाली है फिर सर कृष्णा मैनेजर साब बुला रहे है ठीक है ओके मैडम इसमें एक खास बात और मैडम मैंने तो साइट एमों दिखाया कहिए सर बहन के लिए एजुकेशन लून अपलाई किया था जिया सर वो कॉलेज का अपरोल हिसाल कैंसल कर दिया है सर हां कृष्णा कि तुम मेडिकल कॉलेज में जाकर पूछताच कर सकते हो हाँ ब्रदर अपने बनाए जी जीम कॉलेज के साथ इंडिया के पूरे 37 कॉलेज के अप्रूबल को कैंसल कर दिया गया है यह आप क्या कह रहे हैं सर तो पहले वारे स्टूडेंट्स का क्या होगा जो सेकेंड और थर्ड यर में पढ़ रहे हैं इस साल की अप्रूबल को ही कैंसल किया गया है वो दोनों बैच कंटिनू कर सकते हैं आपने क्या बोला मैं समझा नहीं अरे भाई रिकोगनाइज पहले से अप्रूबल किये स्टूडेंट कंटिनू कर सकते हैं तो फिर वापस अप्रूबल नहीं मिल सकता ऐसा नहीं बोल सकते कॉलेज फैसलेटिज एमसीय को साटिस्फेक्शन हुई तो वापस रिनुवल दे सकते हैं यह सब रेगूलर है तो इस साल जॉइन की हुए कांसिलिंग कितनी सीटे लौड की गई है किसी सीटे लौट की गई है यह सब अची तरह से लिखा हुआ है और जाकर मैनेजमेंट से बात करिए मैं भी देखता हूं मैं क्या कर सकता हूं बिना एप्रूवल के कैसे अडमेशन दिया पूछा तो भगा रहा हो अपने भरोसे पर कैसे पढ़ाय करवाएंगे मुझे भरोसा नहीं है भरोसा नहीं है तो कोई बात नहीं मैं मैंनेजमेंट को इंफॉर्म करता हूं फीस की वो रिसीट देकर अपना पैसा ले लो फीस की किसको दिया कहां दिया जहां दिया वहां जाके ले लो वरना कॉलेज कंटिन्यू करने की कोशिश करो निकलो यहां से इससे पहले ऐसा नहीं हुआ था, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है भाई, शांती से बात करके देखेंगे शांती से बात कैसे करूं मैं सर, ये कोई मामोली बात थोड़ी ही है, स्टूडेंस की जिंदगे का सवाल है सर भाई, वो यहीं कहीं होंगे, मैं तुम्हें यहां लेकर आया हूँ, उन्हें मत बताना, चीके, मैं चलता हूँ सर, आप भी चली ना, नहीं ने भाई, मैडम को बिना बताय मैं उनसे मिलूँगा, तो मुझे डाट पड़ेगी, मैं चलता हूँ भाई, समभल के जाना है कृष्णा, वो रहा सर बोलो भाई कॉलेज को अभी तक अप्रोवल नहीं मिला, इल्लीगल ओपन किया है सर किसने कहा? मैंने एंसीय में जाकर पूष्टाश कर ली, इस साल भी उस कॉलेज को अप्रोवल नहीं मिलेगा बोल रहे थे तो क्या कॉलेज बंद करने कलिया बनाया गया है, अभी तु निकल यहां से, कल बात करेंगे बिना एप्रोवल वाले कॉलेज में अड्मिशन दिलाके आपने चपन लाख रुपे ले लिए सर अपनी बहन को इस कॉलेज में पढ़ने तो बाकी हम लोग संभाल लेंगे, ऐसा नहीं चलेगा, हमारे पैसे वापस दीजिए, नहीं तो फिर देख लेना, तेरी लो, क्या रे, एक ही बात को तोते की तरह रट रहा है, सुन, अपनी बहन को पढ़ा या मत पढ़ा ये तेरी मर्जी, हेलो, आप हमें धमकी क्या दे रहा है, जो पैसे दिये हैं, वो वापस मांग रहा हूँ, बहुत इजद से बात कर ली मैंने, ये, बस करो, बहुत हो गया, बस करो, तेबल पर पंगा हो रहा है, ये, वहां पर कौन पंगा कर रहा है, ये, भाई-भाई, ये लोग ब इसा है, एक दिन तुम खुद लाकर दोगे, चुपचाप चला जा यहां से, वरना मार की यहीं गाड़ दूगा, चल क्रिष्णा, यहां से चल, क्रिष्णा, यहां से चल, क्या हो बासु, मैं और क्रिष्णा, चंदर शेकर से मिलने गए थे, क्रिष्णा को फोन देना, बोलो, तुम लोगों को किसने कहा था हूँ आजाने के लिए, अभी कहा हो, बहराम भाग, ठीक है, सुबह बहराम भाग पुलिस टेशन जाके कंप्लेंड कर दो, इंस्पेक्टर से बात मैं कर लूँगी, ठीक है, ओके, फोन नमबर देना, अरे क्या तुम बूला रहे है, यहां के लफ़ला कर रहे है, चलो सबको मैटम बूला रही, तुभी चल ले, चलो भी चल, चल, आज़ाल दी, अधि मैटम, हम तो खाना खाके चुप-चाप जा रहे थे, इन लोगों नहीं मुझे हवाज दी, और हमें अपने पास बुलाया, मैडम, मैडम, यह जूट बोल रहा है, मैं सच कहे रही हू, यहाई लोग मिलके हमको छेड रहे थी, मैडम, यह जूट बोल रही है, मैडम, इन लोगों नहीं हमारे उपर हाट डाला और हमें तंग कर रहे थे, मैडम, हाँ मैडम, हमारी जे में जबरेस्ती हाट डाल रही थी, हमें भी तो लोग ऐसा वैसा कहते हैं, अब क्या हम सबको गलत समझते फिर, मैडम, तुम लोग निकलो य यहां से यहां किसली आए, यहां पास में कुछ काम से आया थे मैडम, कुछ लाइटली, ठीक है, तुम लग भी निकलो, बाइ मैडम, क्या मस्त लग रही थी दोस्त, भकल में खड़े होके ऐसा लाइन दे रही थी कि मेरे तो होश उड़ गए, सुनो, उनका फोन नमर और न जरा नंबर तो चेक करो, जी, यलो, रमेश, मैं कुमार बोल ला हूँ, कहा है तू, मैं रमेश नहीं हूँ, रॉंग नंबर है, फोन काटता हूँ, नंबर दिये, पांच मिनट भी नहीं हुए, और हमें यह चेक कर रहा है टोपी, टोपी को नहीं पता, हमने कितना कू बढ़ा है, तू, तू, दू, अबला, वियांड़ वाइट कलर की कार, दॉद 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 नमबर, जल निकल, झाल झाल बाई निकल कि रख लिया सब चलो है निकलो निकलो यहां से चलो जल्दी कर क्यों रहे बहुत ही जवर्दस्त एसी होगा इसका बिना इसी कर है सकते हो क्या तुम ए पास में आ आना क्यों डियर इसका क्या दाम है कि अधियर चड़ी की बात कर रहा हूं कि मेरे सवाल का जवाब दो अरॉंड थ्री थाउसंद अरे वह चड़ी तीन हजार रुपए में देकर खरीदी क्यों भाई तुम मुझे इस तरह घूर के क्यों देख रहा है तेरे पीछे खड़ी लड़की कहां समझ कर तुमेरा हाथ पकड़के बैठा है हाथ छोड़ कि छोड़ाथ यहाथ अठाना यहाथ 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 यह तो एसा क्यों गूर के देख रही है है तो क्या किसी को देखी नहीं है चला मुंड़े नीचे गाथ छोड़े यादि निकलो बढ़ने दो ने रुक जरा है बेटा क्या हुआ बेटा क्या हुआ बेटा ये लो फोन है क्या हाँ बेटा है मैं नंबर बोल रहा हूं फोन करिया है करो जा बेटा क्या हुआ लो करो जा लो कर अँजु रख कर दो आपई है लगा, इब हो जड़ी हैंग, जड़ है है? हुआ हाँ हुआ हाँ हुआ हुआ हाँ ङ्सु … फ sö चलो, से अपना हम अबाए चूलोग किया भी जिर एंगो कि अपा भूलोग है! अपनों, समय और एंगोğ मवाँ पुझा हुई जए रहते हैं अपनीला मोच कुर्मा कि यहाँ आलोग आलोग में जलावते हैं अब पूलोगा कि विल्षिंगते हैं, भी है ? वाट हैबन गवरो कौन थे वो लोग तुम जानते हो क्या कुछ तो जवाब दो गवरो नहीं पता है डैड़ी पैसा लूटने वाला थर्ड ग्रेड का क्रिमिनल है वो वो कहीं पर भी आओं आज की रात उसे नसीब नहीं होनी चाहिए सड़क के बीचो बीच उसे जिन्दागार दो जाहिए यहां से सर एक कंप्लेंट लिखभानी है इंस्पेक्टर साब से मिल सकता हूँ अभी वो एक बहुत इंपॉर्टन केस में ध्यान दे रहे हैं तुम लिखके दे तो भाई क्या लिखा है दिखाओ जरा कंप्लेंट लेटर को कॉन्वेंट टीचर को जैसे लिखते है न वैसा नहीं लिखना चाहिए लिखो श्रिवान साहब सेवा में निवेदन यह है कि ऐसे लिखना चाहिए केस डीटिल बताओ सर जीजे मेडिकल कॉलेज में मैंने मेरी बहन को एडमेशन करवाया था उस सीट के लिए चिदंबरम नाम के आदमी को मैंने पचास लाख रुपए दिये थे सर लेकिन अब पता चला है कि उस कॉलेज को एप्रूवल ही नहीं मिलाया सर जब मैंने दे सत्या से मार खिलवाया सर और कहा कि जिसको पचास लाख दिये हैं उसी से जाकर ले लो मैंने कॉलेज में पूश्टाश की तो वो लोग सही से जवाब नहीं दे रहे हैं सर अच्छा इस्टेफान लोकेशन स्पोट किया कर लिया सर कार उट्टू कोटाई से प्रिया बलम आ जलते इनफर्म करूंगा कोई बात नहीं मैं लाइन पर रहताओ जल्दी बताओ हां ठीक है कि सब ट्रेस कर लिया है कार मैंने सुन लिया कार चल रही है क्या नहीं नहीं यह एक ही जगह पर रूकियों यह बोलो तो मैं पुलिश्टेस ना फोन करके इनफर्म करूं नहीं न वो पकड़े जाएंगे करन कि मुझे उसकी शकल देखनी है ठीक है गवरो सत्या क्या है पार का पता चल गया एमजीन अगर में है कोई टेंशन नहीं भाई अपने लड़के हैं वहाँ पर काम हो जाएगा कार लेकार आताओं भाई एक काम करो कार के साथ सबको उठा के लाओ फोन करता हूं भाई क्या रहे भाई है हाँ है एक मिनिट ऊपर आओ भाई हाँ नमस्ते क्या बात है चंदर शेखर नाइट में एक पंगा हो गया भाई क्यों क्या हुआ कुछ नहीं भाई वह स्कूल के बच्चे भाई स्कूल के बच्चे वह हम सब लोगों को अंधर करवा देगा ये क्या कह रहे हो भाई मैटकल कॉलेज में उसकी बहन को सीट दिलवाई थी मैंने अब वह यहाँ वहाँ इंक्वाईरी कर रहा है कि कॉलेज के अप्रूवल नहीं हुआ वो पैसे वापस मांग रहा है मैं क्या कर कर गलती करती है वो कोई प्रॉब्लम खड़ी करने वाला है भाई है वैसा कुछ नहीं होने वाला वह बात नहीं है इस धंदे में मेरी बड़ी इज़त है इसलिए लोग मेरे पास सीट के लिए आते हैं अगर उसने पब्लिक को बता दिया तो हम सब की बहुत ज्यादा अगर प्रॉब्लम हुई तो हमें उससे पैसा वापस करना ही पड़ेगा भाई कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्या वो हर सीट का कमिशन दे रहा है बाते बन करो चंदर शेखर तुम कितने साल से बिजनेस कर रहे हो ऐसा कुछ नहीं होने वाला तुम जा कि अपना काम करो भ ऐसा होने नहीं देंगे यहाँ पर कुछ और ही प्रॉब्लम है एक काम करो अपने ऑफिस में वेट करो वहीं आकर बात करता हूँ ठीक है चलता हूँ यह सब मेरी वज़े से हो रहा है पिता जी मुझे मेडिकल की पढ़ाई नहीं करनी चाहिए थी अरे क्या पागलों जैसी बात कर रही है सब ठीक हो जाएगा दिव्या हम लोग भी पूछताच करेंगे जल्दी सब अच्छा हो जाएगा अब हम और कितनी परेशानी उठाएंगे बड़ी मुश्किलों से इतने पैसे खटे किये थे हमने तुम्हारे माबाप भी कितनी तकलीफ उठा के तुम लोगों को पढ़ा रहे हैं ए पारवती तुम क्यों रो रही हो हम पुलिस में कंप्रेंट कर देंगे वो लोग सब देख लेंगे क्यों बेटा क्या क्याते हो पूस्तास के लिए बुलाएंगे ऐसा कहा था हेलो हां क्रिशन बोल रहा हूं हां जी बोलिये मैं पुलिस्टेशन से बोल रहा हूं जी कहिए सर तुम्हे काम करो तुम भड़ा बड़ पुलिस्टेशन आ जाओ यह कंप्लेंट तुमने किया है क्या जी हां सर तुम जानवी को कैसे जानते हो सर उससे इसके शादी हो रहे है सर अहां अच्छा तुम्हारी बहन को मेडिकल कॉलिज़ बे जोइन कर रहा है क्या जी सर चंद्रशेकर हो कब से जानते हो सर राजामनी ब्लोकर है सर उसके जरीय जानता हूँ चंद्रशेकर से तुम्हारी लडाई हुई थी क्या जी हां सर उसके साथ जो सत्या था उसने मुझे और मेरे दोस्त को बेवज़ा मारा बदले में तुमने क्या किया? सर मैंने इसकी कोई गलती नहीं, इसके लिए कंप्लेंट किया सर. अहां, तुम्हारे बेटे ने कुछ नहीं किया, क्या उसने यूहीं सुसाइट कर लिया? सर, क्या कहा रहा है सर, सुसाइट? हाँ, यार, थोड़ी दिर पहले वहाथ कटके मर गया, तुम लोगों पता नहीं है क्या, तुम लोगों ने पहले से ही ये कंप्लेंट हमें दिया था, इसलिए मैं पूस्तास के लिए बुलाया हूँ. सर, कंप्लेंट तो हमने की है, लेकिन चिदम्बरें को सुसाइट से बढ़े बेटे का कोई संबंद नहीं है, कोई संबंद नहीं है, सौरी, निकलो तुम लोग, चलो क्रिष्ना, चलो, पापा, अब थोड़ी देर वेट कीजिये, मैं आता हूँ. सर, कॉलिज की सीट के लिए उसे पचास लाख रुपे दिये थे, सर. सुनो, जानवी के वज़े से तुम्हें यहाँ पे इस तरह बिठा के बात कर रहा हूँ. नहीं तो हमारे पूस्ताज का तरीका अलग होता है. क्यों, सर, धमकी दे रहे हैं क्या? तुम्हें धमकी देने के कोई ज़रूवत नहीं है, क्योंके तुम जबर्दस्ती आके फंस गए हो, इरादा पक्का है, भालतों में तुम अपने जिंदगी बरबाद मत करो, अब जाव यहाँ से. ऐसे ही खत्म नहीं कर सकता, सर. अब मुझे क्या करना है, मैं जानता हूँ. क्या कहा बेटा? है? ए, क्रिश्ना, रुपना. मेरे सावाल का जवाब दो. अरे, उस दुरेगा भी? ए, रुकेगा या नहीं? अन्दर उसने क्या कहा? मैं क्या बताओं पापा? कंप्लेंट करने पर केस उल्टा घुमाने की कुशिश कर रहे हैं. कंप्लेंट किया ना, थुड़ा इंतिजार कर, जान भी से बात करेंगे. चले, कंप्लेंट मतलब कुछ नहीं. पुलीस कभी भी नयाए के लिए काम नहीं करती. अगर वो काम करत करते हैं. दिव्या के लिए हमें शेहर में आये थे, बेटा. अब वो नहीं, तो एक मिनट भी इस घर में नहीं रह सकते हम. तुम भी आजा, बेटा. हम सब गाउं चले जाएंगे. यहां नहीं रहेंगे. नहीं पापा, मैं नहीं आऊँगा. मेरा कुछ काम है यहां पर. किसी एक की तो चाहत पूरी होने दीजिए. देख के बताना मुझे. नहीं सर, पहचान नहीं पा रहा हूं. ए क्रिष्णा, तु सच में नहीं पहचाना. गाड़ी नमबर से उस द्राइवर को पकड़ लिया. एक्सिडेंट के वक्त उसको देखा, ऐसा लग रहा है मुझे. यह ड्राइवर गाड़ी चला रहा था कि नहीं यह नहीं जानता. लेकिन यह एक्सिडेंट नहीं था. तो फिर तुने पुलिस को क्यों नहीं बताया? बताया तो, मैंने कंप्लेंट की तो मुझे बुला के धमकी दिया उन लोगोंने. अब मैं पुलिस से कहूंगा कि मेरी बहन को मार दिया तो मुझे ही फसा देंगे. हम, मैं अच्छे से जानता हूँ कि यह एक्सिडेंट नहीं था. यह एक्सिडेंट के आर्मे किया हुआ खून है. और यह साजिश किस ने की है, यह मैं जानता हूँ, वो सत्या है. तो सत्या को ऐसे छोड़ देंगे, उसे मारेंगे हम. जो बात हमें पता चली, वो सारा शहर जानता है, उस चेर्मेन को अरेस्ट करके कॉलेज को सील कर दिया गया है, पढ़ाई गई, अब हमारे फीचर का क्या होगा ये कहकर, तीन दिन से स्टूडन्स भूख खरताल कर रहे हैं, उनकी किसी को परवा नहीं है, तो कौन परवा करे जब तुझे पता है सत्या ने मारा है, तो इस बात को जानते हुए तो चुप क्यों है, जैसे तुम सोच रहे हो, वैसे उसे मारना आसान नहीं है, प्राबलम खत्म करना बड़ी बात नहीं है, उस वज़े से दूसरी प्राबलम ना खड़ी हो, ऐसा काम करना बड़ी बात ह स्टूडेंस का फैसला होने तक हम इस पर सोचेंगे नहीं हम इसमें क्या कर सकते हैं यार कर सकते हैं यार दर्द भुलाकर गुस्सा दबाकर शांति से सोचेंगे तो पता चलेगा बात सिर्फ सत्या की नहीं और भी बहुत से लोगों की है सिर्फ कंपलेंट करने पर जो लोग कतल कर सकते हैं, वो लोग किस हद तक जा सकते तुम सोच लो मिडल कलास वाले ऐसे गुंडों से डरते हैं, इसलिए उन गुंडों की हिम्मत बढ़ी हुई है लेकिन यहीं मिडल कलास वाले उल्टा हमला करेंगे दब पता चलेगा इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मुझे सत्याद जिन्दा चाहिए किसी भी हाल में उसके लिए मुझे उसके सारे डीटेल्स चाहिए मिस हो गया यार वो सत्या दस भीट के दूरी पे वो गोड़ा लेके खड़ा था निशाना भी लगा लिया था अगर बॉस ना आते तो वो हमें खत्म ही कर डालता थैंक्स बॉस बॉस तुम मेरी बात का बुरा मत माना तुम दिखने में तो डीसेंट लगते हो लेकिन तुम उसे फॉलो क्यों कर रहे थे क्यों बॉस जो नहीं पूछना था वो पूछ लिया क्या बहन को डॉक्टर बनाना था उसके एडिमेशन के लिए उसने मुझसे धोखे से पैसे ले लिए वही पैसे वापस मांगे तो उसने मेरी बहन को मार दिया कौन जो मुझे खत्प करने आय था हां बस वो अकेला नहीं है उसके साथ दो चार लोग और हैं उसे उठाने के बाद सोचा था बाकी के हाथ में आएंगे लिकिन अब ऐसा नहीं होगा अब मैं उन लोगों को कैसे उठाओं समझ नहीं पा रहा हूं कोई बात ने वास तुमने मेरी जान बचाए थी आप वो चाहे जितने भी लोगों हम उन्हें उठा लेंगे क्या बोलते हो तुम लोग ठीक है धर्मा उठा लेंगे ठीक है लेकिन वो तुमको क्यों मारना चाहता था सिर्फ एक बार नहीं दो दो बार धर्मा एक मिनट तुमने क्या नाम बताया जीजे मोटर्स ओनर्स का बेटा नाम है गौरव गवरव क्या कह रहे हो धर्मा वही तो कॉलेज का ओनर है भाई और हमें उसे ही उठाना है हाँ उसे तू भी ना पैसा लेक्या जाते इस गाड़ी को लाने की क्या जूरत थी ये कोई साधारन गाड़ी है क्या है अमीर लोगों की गाड़ी है ये हम कौन है अभी उन्हें पता चला होगा अगर हम हात आ तो हमारे टुकडे टुकडे कर देते मेरी गलती है यार अब ही मैं क्या करूं तुम थोड़ा चुप रहा हो और सुनो किसी इस्टेशन के पास गाड़ी छोड़ देंगे तब तक लड़कों को कहीं भी जाने क्लिए मना करना कि देख कौन है कि क्या हुआ अरे कुछ नहीं रे पार्टी के पेचान वाला है इसकी पार्टी फोरण में सेटल हो रही है इसके पार्टी के घर में दो-तिन का रहे हैं बहुत अरजंट है एक साथ सब बेचने की बात कर रहे हैं कभी भी किसी को भी लेके चला आता है भाई भाई नाराज मत ह थोड़ा अर्जंट है पार्टी बाहर घड़ी है पैसे का उपन नीचे चलेगा पहले गाड़ी देख तो लो क्या बोल रहे हो धर्मा कहां जाना है शबल गाड़ी से चलते हैं अपनी गाड़ी कहा है डेवा टाल के ले ले गया है अभी आजाएगा जाएगा यह है वो भाई आठेक हैं मैं संबाल लूगा अधर्मा नमस्ते भाई तो तुम्हारा नाम धर्मा है हां किदने साल से हो इस धंदे में दस बारा साल से ओंली लोकाल या फॉरेंड का भी करते हो बोलो भाई अरे बोलना कंता है फ्यास को पिखने दो फैड का आए अर्बॉटैने sowra था आयका मेरे gauche में दाली नहें जलVAई ये डिरी को हज़े क है तिंगा देव कि अदेवा देवा कि अदेवा कि कि अदेवा एद देवा कि अदेवा सबको गाहँ में डालो आदेवा किंदेवा fede सिटेवा जलो रहे बाई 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 हमसे गलती हो गए बाई प्लीज प्लीज बाई हमें छोड़ दो ना भाई प्लीज तुझे छोड़ दू इतनी आसानी से जिस आत्मी के पास होटल, कॉलेज और इतनी बड़ी कमपनी हो उस जीजेम गुरूप के ओनर कावरा की तुकाली उठाएगा और हम तुम्हें इतनी आसानी से छोड़ देंगे हम एक एक करके तुम सब को मारेंगे किसी को नहीं छोड़ेंगे कि मर पारिश चोड़ेंगे अगा पारिश घंड़े गिरेंगे अगला कि अगला पारिश जोगोंको नहीं पारिश जोगोंको अगा एक वागए खाल ग्मार इफेल पारिश जल्दी प्राइबिज जल्दी अगर हम रिस्क लेकर एक्सिडेंट ना करवाते तो हम उसे दिन मर जाते हैं उसे उठाना इतना असान नहीं है बॉस एक खिलाडी के रूप में मैं चाहूंगा कि हर भारतिय स्वस्त और चुस्त रहे तंबाकु स्वास्त्य और तंदुरुस्ति को नुकसान पहुचाता है सभी तंबाकु पदार खतरनाक और घातक है अगर आप स्वस्त और तंदुरुस्त रहना चाते हैं तो तंबाकु से दूर रहे मैं रहता हूँ आपको भी रहना चाहिए आईए तंबाकु के सामने दीवार बन कर खड़े हो कोना बंद करिए सर आप इन्हें क्यों मार रहे हैं सर किसकी बात कर रही हो आप फर्स्ट वाला कृष्णा सत्या मर्डर केस में एवनेस ना होने से छुप रहे थे पूस्तास करने से यह तीनों ही एकिस नोटेड हुए है इसने तो सत्या और चंदर शेखर पर कंपलेंड भी ठोख दिया था चंदर शेखर न तो पहले ही सुसाइड कर लिया था इसलिए मैं इसे पूस्तास कर रहा था सुरी सर यह ऐसा आदमी नहीं है मैं इसे परसEsnaL Y zij जानती हूं मेरे कहने पर चंदर शेखर और सत्या पर कंप्लेंड किया था ठीक है अब मुझे इंसे कोई पूस्तास नहीं करनी है आप अपने गरेंटी मुझे लिख कर दीजिए और ले जाए इसे कि टैंक्यू सर्व हाँ कि अ कि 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 पर अजिए कि मिनिस्टर हलो हाँ बोलोगारो सेकेंड थर्ड्यर श्टुट्यंट्स को गवर्मेंट इसbn शिए सब्सक्राइब करें करें हमें पता था एक काम करो गवरो आप स्टेट मिनिस्टर से बात करके देखता हूं इस मैंटर पर फोन पर बात नहीं करेंगे कि क्या कहा मिनिस्टर ने पक्वास कर रहा है कुछ सोचना पड़ेगा कि गवरो पिताजी को बेल हम कॉलेज का मैटर खत्म होने तक उनका अंदर रहना ही अच्छा है बाकी देख लेंगे एड्वोकेट को फोन करिया है कि हाँ करन सत्या से मिले थे ना क्या हुआ सत्या जवाब दो सब तरफ लोग किया तो क्या मैं एसकेप नहीं हो सकता हूं क्या सुरी धर्मा थुड़ा लेट हो गया क्या बॉस तुम भी इतना बड़ा रिस्क लेकर तुमने हमें सेफ किया सुरी मत बोलना अंदर आईए आईए आजा बैटिया बॉस यह लो धर्मा तुझे बात करनी है तो इससे बात कर लड़कों को सेफ रहने के लिए कहूं मैं बताऊंगा कि क्या करना है ठीक है चलता हूं धर्मा हुम कि अगर आई एक क्रिश्णा यह तु क्या कर रहा है जानता है तुझे जरा भी गुस्ता नहीं जानता हूं और तुझे इसे मारना नहीं गवरों का परदाफाश करना ज्यादा जूरूरी है अब इस खूनी खेल में धर्मा को यूज करेंगे अब साप को कैसे पार करना है और सीधी कप चड़नी है यह मैं अच्छे से जानता हूं अब चलो ए लड़कों को फोन लगा हलो मैं सागा बोल रहा हूं एक नट सागा ए दुखान देखने ज़रा है ठीक है भाई बाई सागागा थूं है कि है कि हैलो थे बता है लूँन वहां कोई प्रॉब्लम एकिया दैंगे जैसे देवा की मोद को भूल गए मैंने फैसला कर लिया है तुम लोग आओ यह मता हो आज रात में उसा खतम कर दूँगा अरुन मेरी बात मान ऐसा मत करना यह वह घरव को उठाने की बात कर रहा है भाई कि ए अरुन कि ए धर्मा पैसे के लिए तो तुने बहुत हिम्मत दिखाई दे लेकिन क्या अपने दूस्तों के लिए कुछ नहीं करेंगा बोलना भाई करेंगे यार अरे मत मरी मेडम मैं बताता हूं मेडम बोलना मैंने मना किया थे मेडम वह अपने हजबें से डर गई इसलिए मुझे धर्मा नाम के गुंडे के पास लेके गई थी मेडम उसका हजबें मुझे कुछ कर देगा यह डर से मैं उसको साथ चला गया था मेडम सौरी मेडम क्या रहे बहुत बड़ा आशिक बनता है क्या अभी तो सही से मुझे भी नहीं निकली पती के मरने से पत्नी दुख में रहती है और तु इसके साथ घंटो फोन पर बात करती है तेरी इतनी हिम्मत की पती को गुंडों से मरवा डाला धर्मा का फोन नमर है क्या समझ में आय यह नहीं थीक है मेड़म सुधाकर मैडम नमर लेकर चेक कर एक्टिबेट है कि नहीं चेक करके ट्रेस करना ओके मेड़म कि घरमा को देखा था क्या नहीं नहीं साहब हमने नहीं देखा वह कहां मिलेगा हाप यह वहाँ बाइक Gएरेज आ जाके देखिए are iradir sama का चायदुगान से क्या समनिद कहीं पीके पड़ा होगा उधर देखियं जाहिए झाहिए ठीक है अधर, भाई, धर्मा का घर कहा है, जानते हो? उसके पास घर कहा है, कहीं पी के सो रहा होगा. यह नहीं जानता सर, चलो. भाई घर में कोई नहीं है भाई घर तो कई दिनों से बंद लग रहा है खीक है आजा ओके भाई कि अगे कि कि अगे उगे से लगे हैं भाई भाई झाल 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 रोज यहीं से जाते हो क्या हमेशा मिसी राष्टे से जाते थे सर अचानक से कच्रा गाड़ी आ गई तो हमने रास्ता चेंज कर दिया सर वह कितने लोग चार लोग थे सर और उनके हाथों में चाकू भी थे पर मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था लेकिन फिर अचानक सरवन जल्दी बॉड़ी हटाके पोस्ट मार्टम के लिए भेजो जी सर धर्मा यही है क्या नहीं चलो चलते है इसका नाम अरून है मैडम यह धर्मा का साथ ही है मैडम यह सब लोग ग्यारिज में एक साथ रहते हैं मुझसे बिना पूछे चले गए अब अन्जाम देख रहे हो ना अरून मर गया अब खुश हो गए तुम लोग देख सागा बड़ी रिस्क लेकर मैंने तुम लोगों को यहाँ पर ठहरा है समझे ना तुम तुम लोगों से ज्यादा गुस्सा मेरे दिल में भरा हुआ है थोड़ा टाइम लेकर काम करेंगे कहा था ना एक गलती करेंगे ना तो सब को उठा कर लेके जाएंगे फिर समझ लेना धर्मा तुमको भरोसा है तो यहाँ पर रुको वरना यहां से जा सकते हो उसे कैसे मारना यह मैं जानता हूं सौरी क्रिश्णा हमें पूरा वरोसा है कि आज हम चारों गलती करके फज गये थे क्योंकि हम अनपढ़ है गुस्सा और जल्बाजी में काम कर गए आगे हम सोच समझ के काम करेंगे क्रिश्णा कि सुना है कि हेल्थ मिनिस्टर आ रहे हैं क्या क्या मांगे हैं आप लोगों की हम सभी को कॉलेज बदल देना चाहिए या तो जीजी एम कॉलेज को गवर्मेंट अंडर्टेकिंग कर दो दोनों में स्टूडेंट्स के लिए अलग क्या है वही कर लेंगे सर हमने अगर इन्हें गवर्मेंट को जोईन कर आया तो जो बैच में है वो स्टूडेंट तो प्रॉब्लम करेंगे ना बहुत बड़ा इसू हो जागा सर करेंट इयर में इसे अगर शीटेल नहीं कर सकते सर उसके लिए हमारे पास और भी सजाशन है बायो टेक्नोलजी फीजियो अगर हमने पहले इंक्वाइरी कर ली होती तो हम इस कॉलेज में जवाब देंगे तो मुझे यहां किस लिए बुलाए गया कॉलेज गवर्मेंट के नाम करके हाथ मिलाने के लिए आया हूं क्या अप्रूबल के बिना एड्मिशन दे दिया यह मानता हूं उसी कॉलेज की वज़े से मेरे डैडी आरेस्ट हुए है कोर्ट में केस चल रहा है और इसी अप्रूबल को पाने के लिए सभी स्टूड़न् जे यह रहे स्टुड़्न्ट के सञिंड कि हुए से फिरूबल किया है यह हम लोग के साथ फ्रॉड किया है तुम्हारी दिय वीवी के पैसे कालेज एकौंट से गवर्मेंट ने ले लिया है अब क्या है गौर्मनने रिफंड किया था लेकिन सिरफ हमारी फीस और बाके के सुडेंट्स जो पचास साथ लाख रुपे दिये थे उनका कौन वापिस करेगा अगर यह सच है तो इस बात को प्रूफ कीजिए आपका जितना भी पैसा होगा एक घंटे के अंदर वापस कर दूगा फंड प्रॉब्लेम के वज़े से उस जमाने में सरकार एजूकेशन को प्राइवेट के लिए दिया लेकिन जो लोग बिल्डिंग बनाने के लिए डुनेशन, बुक्स के लिए फीस, लाइबरेरी फीस, बस ये वो बोलकर सरकार के तरह वो लोग कमाने लग गए इसलिए इसको दिये पैसे को आधा कर देने से पूरा कर देने सोच के मेडिकल पढ़ने के लिए बहुत सारे लड़के रसिया चाइना क्यूबा में चले गए इतना खर्चा कर दिया तो मेडिकल का फ्री में करने के लिए बना हुआ है जितना पैसा भारा वो जल्दी वापस लेने के कोशिश करेंगे क्यूं फाल तू बातें कर रहे हैं सर मैं अब भी कह रहा हूं इस कॉलेज को अप्रूबल दे दीजिए मैं इसे रन करूंगा क्यों प्रहा है क्यों क्यों कोशिए मैं और रंगल स्था एक जर गास अपाल को बहुत वाई है सुनो करें यर पैरेंट्ट आजन को पैसा दिय थे सार एजेंट्स को पकड़ के मैं पूस्तास करों सुन्दर सर है क्या सर वो दो दिन से घर से बाहर है आज आने वाले थे लेकिन सुबह से फोन ट्राइक कर रहे हूं स्विच ओफ आ रहा है सर मई और जून का महिना आया नहीं कि बस कॉलेज सीट स्कूल सीट के पीछे भागते भागते ही जिन्दिगी बीच जाती है ए चल अं कर देना है ठीक है सर सुन्दर घर पे नहीं है ओके सर बच्चों का एड्मिशन समझ भूच करकर आना चाहिए था अब इसका जवाब कौन देगा हाँ यह सब लोग एक साथ कहां गया भोग है कुछ समझ में नहीं आ रहा है कहां ढूंड़े इन चारों की कीमत तीस करोड है तू एक्सपेंसिफ इस दुनिया में पैसे वालों की सिर्फ दो कैटेग्रीज है पहली जो खुद मैनत करके कमा के तीरे धीरे डिवेलप करके यहां वहां भटक कर आगे बढ़ते हैं और फिर अमीर बन जाते हैं दूसरी मेरे जैसे अमीर आपके घर में पैदा होते हैं लेकिन उनका मकसद जिन्दगी में सिर्फ पैसा कमाना होता है लाइक I cannot मुझे पता है सिंदगी में पैसा कैसे बचाया जाता है लाइक हाँ मैजिक, बहुत मैनत का काम है ये, बहुत साल पहले ये फैक्टरी ये चोटी सी लेबर प्रॉबलम की वजह से, बंद करनी पड़ गई थी, उस दिन से आज तक ये बंद है, उस दिन मेरे डैडी को क्या-क्या फेस करना पड़ा था, तुम लोग यह नहीं जानते हो, कॉलिज क अगर ये चारों फसे तो, सिर्फ हाथ से पैसा ही नहीं, पचास करोर की प्रॉपर्टीज भी जाएगी, खत्म कर दो, लेकिन इन सब की बॉड़ी पैचान में नहीं आनी चाहिए, स्मैश देम, पैसों की लालच में ये चारों मारे गए, क्लासिक मार्डर, हम, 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 हम हुआ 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 है लोग पीछे पीचे पीचे करो तो हम लोग यह थे जोड़े माइक पिछे जाए हुआ नहीं है दो पर आए चोड़िये रवीजें नहीं अटेगे आसे अमारी मांगे पूरी करो। दर्मा गाड़ी रोको। अरे सुनाज़ी ने देदा तुम्हें चलो। क्रिश्णा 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 कि ए चलो आगर वढ़ो जाओ जाओ क्रिश्णा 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 क्र मेडम एक मिनट करण सार है क्या नहीं वो तो अभी अभी बाहर गया अभी निकले है उन्होंने बुलाया था कोई बात नहीं मेडम मैं फोन करता हूँ ओके मेडम थोड़ा सा पानी मिलेगा क्या एक मिनट रुकिया अभी अभी नहीं मेरे नाम से प्रॉपर्टिली है उसे लेगली गवरों के नाम पर कर दीजे सर गवरों के जनकारी के बिना गवरों से इस बारे में मैं बात कर लूँगा सर अब डोक्यूमेंट्स रेडी कर लीजे जरूर करूंगा करन सिर्फ तुम्हारे लिए अलो कृष्णा वो निकल रहा है हमें क्या करना है क्या बोला कार को फॉलो करो कहा है अलो क्या हुआ क्यों रूरीहों अनु बोलो जल्दी अनु क्यों रोरीहों बताव मुझे वो मैं बताता हों करन तू कोन है और मेरे घर में क्या कर रहा है तू मुझे शांत शांत रहो करण मैं जो बोलूगा वही करना डिस्प्ले से अगर एक सेकेंड के लिए भी इधर उधर हुए न और होशियारी करने के कुशिश की तो तुम्हारी अम्मू का ये आखरी दिन होगा समझ लेना तुझे लिए साथ लोगों का साथ होना ज़रूरी है तू स्टूडेंट ग्रूप का है क्या तू बहुत गलट कर रहा है बखवास करने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है साथ लोगों से जो टूनेशन लिया है उसकी सारी डीटेल्स मुझे चाहिए टॉनेशन डेटेल्स वो गवर जल्दी, पीछे मुड़ कर देख, बाइक पर दो हेलमेट पहने हुए लोग है ना, सारे डीटेल सुने दो, तब तक तुम लाइव रहो, याद रखो, लाइन कट नहीं होनी चाहिए, आधे घंटे का समय देता, अरे मैं सब कुछ दे दूगा, अगर उसे कुछ मत करना, प्ल थोड़ा म्यूट करो, बोलो, कृष्णा वो गाड़ी से उतर की किसी बिल्डिंग में गया है, कमर्शल बिल्डिंग लग रही है, ठीक है, वहीं पर वेट करो, हलो, धर्मा, क्या हुआ, वेट करने क्लिक आ है, अभी तक हां वेटी तो कर रहे हैं, हाँ, बोलो, कृष्णा, गौरवी उसी बिल्डिंग में जा रहा है, यह हमारे लिए सही मौका है, क्या कहते हो, गल्ती मत करो, मैं बताओंगा तब तक वेट करो, अभी भी वेट करने के लिए क्या रहे हैं, फोन अन्म्यूट करो, करन, काम हो गया, हाँ, हो गया, बोलो, जल्दी निकलू, गवरव ऑफिस आ रहा है, क्या हुआ करन, क्या कर रहे हो, वो ओडिटर ने एक फाइल मांगी थी, इसलिए, राम, अंदर आओ, उस लड़के को कुछ हुआ तो नहीं, कुछ नहीं हुआ है सर, ग्लिडिंग जादा हो गया थी, बेहोश हो गया था, लेकिन बच गया, क्यों करन, अगर वो स्टुडेंट मर जाता, तो क्या हो जाता, बड़ी प्राब्लम हो जाती थी सर, बाकी की कॉलेज स्टुडेंट्स भी गवर्मेंट के खिलाफ हो जाते थे, और मीडिया भी चुप नहीं राती थी, कॉलेज बंद करने की नौबत आ जाती थी सर, उन्हें स्टुडेंट्स में से कोई एक सुसाइट करके मरना चाहिए था, इस हर्ताल के खत्म होने से पहले ये हो जाना चाहिए, ओके सर, सुसाइट प्रूफ होना चाहिए, ठीक है सर, जैसा आप चाहते हैं वैसा हो जागा सर, करन, एनी प्राब्लम, वाइफ के चेक अप के लिए हॉस्पिटल जाना है, तो चलता हूँ, भार आ रहा है, हमारे पास ही आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आने दो, आ गया, आ गया, पास में आने दो, देखते हैं, यह लो, और जाओ जल्दी, करन मुझे एक फाइल देकर कार के पास जा रहा है, जानता हूँ, तुम गोडाउन में आ जाना, तो उसे, वो मैं देख लूँगा, तुम जल्दी आ जाओ, आप क्या बोल रहा है वो, हमें गोडाउन में आने के लिए का है, अरे उसना हमको समझ क्या रखा है, कभी बोलता इदर जाओ, कभी बोलता हुदर जाओ, अब गोडाउन में वापस बुला रहा है, अन्नो, हाँ, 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 मुझे माफ कर दो, अन्नो, हाँ, मैं तुम्हें क्यों माफ करूं करन, ये कौन सा काम है, महरबारी करके मुझे माफ कर दो, ये काम, ये पैसा, ये जगा, इस सब को छोड़के मैं जाने के लिए तयार हो गया था, लेकिन वो मेरे मूँ से सारी बाते उगलवाने के लिए, तुम्हारी का दन पर चाको रख दिया था, नहीं करन, नहीं, उसने जो किया, सही किया, अगर वो ये सब नहीं करता, तो मुझे तुम्हारी असलियत का पता ही नहीं चलता इन लोगों के लिए मैं अब तक आप से बात कर रहा था, मेरा काम गलत लगे तो आप पुलीस को फोन कर सकती हैं, नहीं तो हमारे लिए सिर्फ दस मिनट के लिए अपने पती को फोन कीजिए अगर वो चाहता तो उस वक्त वो तुमसे अपना पैसा किसी भी खीमत पर वसूल सकता था, करन गलत काम का नतीज़ा हमेशा गलत ही होता है अभी भी कुछ नहीं विगड़ा है करन, उसके पैसे ले जाकर वापस कर तो सब कुछ ठीक हो जाएगा लेकिन बहुत देर हो चुकी है, अगर मैने उसके खिलाब कुछ किया तो वह मुझे मार डालेगा तो मैं सिर्फ अपनी पड़ी है, बाकी स्टूडेंट का? जाएगा सिधा चलो एक मिनट वास हो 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 करन मैं हूँ सो गय थे क्या नहीं गवरों बोलो सब कुछ ठीक से हो गया ना गवरों गवरों ही हूँ गवरों तुम क्या पूछ रहे हो मैं क्या पूछूं करन मेरी गैर हाजरी में मुझे सब कुछ पता चले इसलिए तुझे रखा है अब तू ही मुझे से बाते चिपाएगा करन तो कैसे चलेगा अलो अलो सर कहा था ना सर करन बहुत शाप आदमी है करन लाइन मत कट करना रुको रुको करन कट मत करना मैं तेरे बारे में कितना कुछ सोच रहा था लेकिन तूने ऑफिस में आकर मेरे डॉक्यमेंट सी चुरा लिये मैंने उस लड़के को ठूआने की कोशिश की तो तुने उसे बचाया क्या हो गया है तुछ को करन नहीं गारौ पहले मेरे बात दूसनो बोल बोल मैं सुन रहा हूं गःओरौ हम गल्तियां पर गल्तियां कर रहे हैं कौरो इस गल्ती की सजा कल मेरे बच्चे को भुगद नहीं पड़ सकती है कौरो अगर कल मुझे कुछ हो गया तो मेरे फ्यामरी का क्या होगा अच्छा वो तेरी वाइफ को धंकी देगा तो तू कतारी करेगा गोरो मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था तेरी वाइफ और तेरे होने वाले बच्चे को अब जरा संभाल कर रखना तेरी जिम्मेदारी है ना गोरो मेरे पाथ से ना गोड़ नाइट गोरो मेरे आप आप बच्चे जिम्मेदारी हैं अब पास्ता नाइट गोरो मेरे थाइब पास्ता आप बच्चे को तेरी जिम्मेदारी है झाल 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 कर देख लिया ना पब्बिक प्लेस में ना करके सीधियों के घर में अकेले घुश के कर दिया यह सब तो ठीक है बहुत बहुत शार्प है यह सब तो ठीक है बहुत बहुत शार्प है यह तनी कॉन्फिडेंस है कैसे बोल रहे हो और अब गौरब को कैसे उठाना यह बताओ अगर वो लोग करन के घर के अंदर पहुंच सकते हैं इसका मतलब उनका अगला टागेट मैं हूँ अरे नहीं सर आप कैसी बाते कर रहे हैं उसकी इतनी हिमत कहां कि वो आप तक पहुंच पाएगा सर वो स्टूडेंट्स के लिए लड़ रहा है मतलब उन लोगों का कोई पहचान वाला है वरना कोई इतना रिस्क क्यों लेगा वो लोग अंदोलन कर रहे हैं मुझे इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन करन कुद हमकी दिकर डॉक्यूमेंट्स नहीं लेने चाहिए थे धन शेखर जी भाई आपने बावन लाख दिये थे ना हाँ भाई कोड़ दिपिका हान म भाई आपने 56 लाख दिये थे ना हां भाई शपर करने वाध है सै किस्टूडन से कितने पहसे लिए यह नोट किया गया है सर मतला वे फाई वी फाई पैसा है क्या हाँ सर अगर तारिख से देखे तो यह सब सही है हम इसे पूरूब कर सकते सर अरे करेंगे कैसे लेकिन ये छोटे-छोटे फाइल के कटिंग पेपर कटिंग कोई सबूत तो नहीं है ना गवर आओ इसे आसानी से तो नहीं देगा है हमारी आखरी उंबित करन था अब वो भी नहीं रहा कि अ कि कि माडम एटल की ओफिस से मेल आया है जिस नंबर की इंक्वाइरी हम लोग कर रहे हैं वो पहले दो बार डियक्टिवेट किया गया है इसलिए तीम लोगों के अप्लिकेशन फोटोस और डीटियल्स भेजे हैं उसमें से एक ये धर्मा है जैनती से कंफर्म करने के लिए दो पुलीस ओफिसर भेजे हैं मैडम लोगो के लोगो कि लोगो कि लिए तीम लोगो से कि ये कि लिएैं मेडम लोगो कि अप्लिकों कि लिए में लोगो कि खुआ है कि अभीकार नहीं है धर्मा वेट करो तुमने खुद फैसला करके क्या हसिल किया जरा सोचो करन भी नहीं रहा तुमसे कोई सवाल करने वाला भी नहीं है अनुभाव की कीमत होती है याद रखना गोरो और इज़त देने वाला हमेशा उपर ही रहता है कोई चांस नहीं है यह जायलक बहुत पुराना है डैड़ी बिल्कुल आप की तरह आप यहां रहकर आराम कीजिए कॉलेज जल्दी शुरू होने वाला यह खबर में जल्दी दूँगा हम बाई डैड़ी हलो हलो कौन बोल रहा है किसका फोन था कृष्णा पताने धर्मा रॉंग नंबर था कृष्णा गोरो अब जाओ धर्मा गुलोबल टेक्सी आ रहा हैं काउंटिंग मश्यन को ठीक करने के लिए थोड़ा भीट करेह हैं कौन बोल रहा हो बताओके कुछ नहीं, सर आईए, अंदर आईए सर मैं ग्लोबल टेक्स से बात कर रहा हूँ हम अफिसेज में मनी काउंटिंग मशिन सप्लाइ करते हैं आपकी मशिन के लिए एक फ्री सर्वीस है अगर आप करवाना चाहते हैं तो स्टाफ को भीज देता हूँ हाँ, कभी भी आ सकते हूँ, आने से पहले फोन कर लेना थेंक यू सर हलो सर, कौन है आप? हम ग्लोबल टेक्स से आ रहे हैं, राम सर ने भुलाया था ओके, जाए ग्लोबल टेक्स से काउंटिंग मशीन ठीक करने के लिए आया हूँ, सर हाँ, वो मशीन अंदर है, एक मिनिट रोको मैं लेके आता हूँ सर, काउंट के लिए कैश्च चाहिए थोड़ा वेट करो सर, काउंट कर दोड़ा है सर, काउंट कर दोड़ा है झाल... झाल झाल कि अई है है कि अई है है चल अंदर और है इसक्राइब कि अच्छे तरुट्य के बावजूद अंदर कैसे आया मुझे इस बात का जबाध आप चाहिए सर्वोबल टेक्स है आया था किया है हरा घी मैं उसके नमबर पर फोन हम मे cuando है हलो सर्ट गोलोबल टेक्स स degasin serpent के लिए कोई आया है सर्ट्रोल Karl सर कि अधिए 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 उसे भेज़ दो ओके सर अधिए कि अधिए गुड मॉनिंग सर मेराजा मसीन ओ याँ क्या लूज नोट मशीन है मैंने तो सोचा था बंडल नोट काउंटिंग मशीन होगी सर यह ले लूँ चेक करने के लिए सर हमारी मशीन की एक साल की गारंटी सर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी तो है सर ठीक है आये न सर आप एक बार चेक कर लीजिए सर अगर आप एक बार चेक कर लेंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा चलता हो सर चलता हो सर यह तो इशारे में बात करता है सर जो आया था वो भी ग्लोबल टेक ही कह रहा था तो क्या डाउट है कॉल करो उसे हेलो ग्लोबल टेक मैं जी जी एम ऑफिस से बोल रहा हूं बोलिये सर आपके ऑफिस से स्टाप बोलके एक लड़का आया था जी सर बोलिये ना उस लड़के का नाम क्या है राजा क्यों क्या हुआ सर नहीं कुछ नहीं है ओके सर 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 आपको कभी भी नया मशिन चाहिए हो तो कॉल कीजिएगा कि सर मैं सच में कुछ नहीं जानता सर कि सर यह सब क्या है तूने मेरी सारी डिटेल्स उस आदमी को लीग कर दी है ना सर मैं कुछ नहीं जानता हूं सर तो तू क्यों जानता है है कि अधर मा बोल रहा हूं तुम उससे नाराज हो मैं अच्छी तरह जानता हूं लेकिन अभी यह बात जाने दो मैं तो बस तुमसे मजाग कर रहा था लेकिन न जाने कैसे उसने तुम्हारे सारे प्लान को मिट्टी में मिला दिया अभी वो मेरे पास ही है तू आफिस तका कर कैसे बच गया मैं यह सोच रहा हूं सुनना तेरे फोन पर दो फोटो भेजिए पहले वो देख धर्मा हूं मैं धर्मा ही हूं तुमसे डॉकुमेंट्स कैसे ले लिया मैंने देखा तुमने मरी शकल तो देख ली न अब तो मुझे छोड़ोगे नहीं हम कंप्रमाइस कर लेते हैं तुझे परिशान करने वाले को मैं लाकर के देता हूं तुझे क्या चाहिए बोल मुझे क्या गोरो इस गेम से मुझे चुटकारा दिला दो और सेटल होने के लिए कुछ पैसा भी कितना चाहिए तुझे तुम खुद बोलो 20 लाक एरे यह क्या तुम 30 लाक लेकिन डॉकुमेंट्स दिखाने से पहले देना होगा ठीक है 50 लाक फाइनल करता हूं जानता हूं यह प नहीं करूंगा चल्दिया नहीं मैं उसे अकेले ही लेकर करके आऊंगा तुम्हारे साथ में तो लड़किया होंगी ना अकेले आजा चल्दिया तु पागल हो गया क्या खुद क्यों पसरा है गौरव को मारने से क्या यह प्रॉबलम सॉल्व कर लेगा तु क्रिष्णा नहीं जानता अगर उसे मारना होता तो पहले ही मार चुका होता लेकिन स्टूडन्स की पढ़ाई के लिए कोई अच्छा फैसला मिलेगा यह सोचकर अब तक चुप रहा लेकिन अब वो स्टूडन्स को ही मारना चाहता है इसलिए उसे मारना बहुत ज़रूरी है तुम चिंता मत करो धर्मा और सागा मेरे साथ है खुम चुम चुम चाहता है जग। जग। झाल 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 इस बैग में 20 लाक रुपए एक्स्ट्रा है इसको मार कर पैसे ले लेना ये तुम्हारे हुए दर्मा किसी भी हाल में गौरव हमें नहीं छोड़ेगा हम क्रिष्णा के रास्ते से चलेंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी पैसा बराबर नहीं दिया तो हम क्रिष्णा को महीं छोड़के वहां से भाग जाएंगे नहीं तो क्रिष्णा से गौरव को खत्म करवा देंगे गौरव क्रिष्णा को मारे या क्रिष्णा गौरव को मारे हमें क्या फरक पड़ता है हमें तो बस हमारे पैसों से मतलब है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है आज के पैंके पाफ्यो कारओड़ करें इडाने sound हुआ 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 काfrist कल रहां प्राम उर स्टप लाए में रहिं जीं वो लग्वच्तिं ऑाल लगे मिल प्यार आ कर अ कर ए SU हर रहाँ? अपत्त टिरूएसंग कर दो. किष्णा किष्णा तो इसे मार कर पैसे ले ले मुझे छोड़ दे तुरिलोक अपने सागर को गौरों ने मार दिया किष्णा उसे गन दिखा रहा है वो उसे मार देगा आप यहां जल्दी आ जाओ मैं तिरलोक नहीं मैं कॉंस्टेबल सुधाकर हूँ मुझे पता है तुम लोग कहा हो मैं आ रह अगर इसे मार कर हमारे पैसे वापस मिलेंगे तो पैसों के लिए किसी की जान लेना गलत नहीं ये बात सत साबित हो जाएगी बिना अप्रूवल का कॉलेज चलाकर तु इतने सारे प्रॉब्लम्स क्यों फेस कर रहा है यही मैं सोच रहा था लेकिन कॉलेज का अप्रूवल हासिल करने के लिए इन स्टूरेंट्स से पैसे लेकर तुम गवर्मेंट को ब्लाकमेल कर रहे थे वो जो लेटा है ना वो पैसे के लिए किसी भी हद तक गिर सकता है क्योंकि वो पैदाईशी गरीब है लेकिन तुम तुम तो पैदाईशी अमीर हो फिर भी तुमने लोगों से धोखे से पैसे लूट लिये तुम तो भिखारी से भी गए गुजरे हो चल जा कि वोखे से लिए छोईपिए लुजरे हो पैसे उतिता बद्ट बादारी से लिए लुजरे हो पैसे कि यादब कैसे से लिए झाल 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 झाल